हाय एवरीवन, हम स्टार्ट करने वाले हैं एक नया चैप्टर जिसका नाम है riemann integral. ठीक है, आप लोगों ने जो है integration के बारे में पढ़ा होगा अप टू ट्वेल्थ क्लास और उसका एप्लीकेशन भी देखा होगा। It is area under the curve. आप नॉर्मल सी language में ये भी कहते हैं कि जो integration होता है वो डिफ्रेंशिएशन का इनवर्स होता है। ठीक है, लेकिन रियल एनालिसिस के अंदर हम बहुत इंपॉर्टेंट topic पढ़ने वाले हैं और ये दिया था मैथमेटिशियन riemann ने, तो बहुत डीप थियरी है और इससे जनरलाइज थियरी या फिर जनरलाइज topic है इट इज लेबेग integration, जो हम फिर कभी फ्यूचर में पढ़ेंगे। ठीक है, तो आज मैं आपको कुछ बेसिक टर्म्स बताने वाली हूँ जिससे आपका जो बेसिक जो नींव है riemann integration को पढ़ने के लिए वो पैदा होगा। ठीक है, सो पहले हम जो है अपना बेसिक क्लियर कर लेते हैं। सो riemann integral को पढ़ने से पहले हमें कुछ डेफिनेशन आनी चाहिए। सबसे पहला है partition. ठीक है, तो जब भी हम riemann integral की बात कर रहे हैं तो हमने जो है ज्यादातर हम closed interval की बात करते हैं, फाइनाइट closed interval. ठीक है, यहाँ पे ए और बी दोनों कैसे हैं, फाइनाइट नंबर है। ठीक है, और दूसरी बात ये कि यहाँ पे हम जो फंक्शन लेंगे वो उस इंटरवल में रियल वैल्यूड होता है और बाउंडेड होता है। ठीक है, तो ठीक है, सबसे पहले मैं आपको partition के बारे में बताती हूँ। So let I is equal to close interval A B be a finite close interval. हमने कोई फाइनाइट closed interval ले लिया। अब इसका partition का क्या मतलब है, बहुत सिंपल सी language में कहूंगी कि मान लीजिए आपका ए बी है closed interval, हमने बस क्या कर देना है कि इसके partition कर देने हैं, यानी कि इनको डिवाइड कर देना है इन पॉइंट्स पर, फाइनाइट पॉइंट पर। ठीक है, तो मान लीजिए हमारा x1 है, ये x2 है, ये x3 है, ये x4 और ये x5। ठीक है, अब आपको मालूम है कि अगर मैं इनका इंटरवल बनाऊं, इन सब का अगर मैं इस तरह से इंटरवल बनाती हूँ तो इन सब का अगर मैं यूनियन करूंगी तो आपको क्या मिलेगा, आपको ये पूरा closed interval ए भी मिलेगा। और ये जो पॉइंट्स हैं A, x1, x2, x3, x4, x5 और बी, इन पॉइंट्स का कलेक्शन ही आपका क्या होता है, partition होता है। तो इसका partition क्या हो गया, A, x1, x2, x3, x4, x5 और बी। ठीक है, आपकी मर्जी है कि आप इस इंटरवल को कितने फाइनाइट पॉइंट्स में डिवाइड करते हो। ठीक है, उन पॉइंट्स का जो कलेक्शन है वही आपका क्या होता है, partition होता है। ठीक है, so the partition P is, it is finite ordered set. कैसा है, x naught, x one dot dot up to x n, जहां पे ये आपका एक्स नॉट क्या होगा, ये ए होगा, this x naught is A, और ये जो एक्स एन है वो हमारा बी होगा।
ठीक है। So this partition is this set of points of close interval A B. Obviously ये जो पॉइंट्स हैं ये closed interval A B से लिए गए हैं, सच दैट कि ये कैसे हैं, इंक्रीजिंग ऑर्डर में है, यानी कि x naught is strictly less than x one, it is strictly less than x two and so on, strictly less than x n, यानी कि बी। तो इन पॉइंट्स का जो कलेक्शन है वही हमारा क्या है, partition है, ठीक है। तो जैसे कि मैंने खास बात आपको बताई कि दस partition P consist of n plus one points. अगर मैं इसको एन में डिवाइड करती हूँ, अगर मैं इसके एन partition करती हूँ तो पॉइंट्स कितने बनेंगे, पॉइंट्स जो है वो एन प्लस वन बनेंगे, क्योंकि देखो ये जीरो से स्टार्ट हो रहा है और एन पे खत्म हो रहा है, ठीक है। तो इसके अंदर पॉइंट्स कितने हो गए, वन से लेकर एन, एन हो गए और एक जीरो प्लस वन हो गया, तो पॉइंट्स कितने हुए, the partition consist n plus one points और partition कितना हो गया, एन हो गया, ठीक है। And partitioning close interval A B into n sub interval, तो इस एन प्लस वन पॉइंट्स ने closed interval ए बी को एन सब इंटरवल में डिवाइड कर दिया। किस तरह से डिवाइड किया है कि हम इस पहले वाले को क्या नाम देंगे, आई वन, जो कहाँ से जाएगा, एक्स नॉट से एक्स वन में जाएगा, ठीक है। ध्यान रहे कि जो एक्स नॉट है वो हमारा ए है, तो ए से लेकर एक्स वन, जो आई टू होगा वो कहाँ से जाएगा, इस एक्स वन से लेकर x two and up to so on, बीच में कहीं पर x r minus one x r आएगा और लास्ट क्या होगा, x n minus one up to x n, और ये एक्स एन किसके बराबर है, बी के बराबर है, ठीक है। यानी कि हमने इस इंटरवल को, जैसे कि ये है, इसको आई वन नाम दे दिया, इसको आई टू, इसको I three and so on, ठीक है। और होना क्या चाहिए कि जो हमारा closed interval है ये इन सब के यूनियन के बराबर होना चाहिए, जैसे कि ये, ठीक है। So close interval A B is equal to union of these all sub intervals, ये आपके कौन है, सब इंटरवल है और ये एक जनरल है, ठीक है, which is equal to union r goes from one to n x r minus one x r, ठीक है। तो ऑब्वियसली जब r is equal to one रखोगे तो ये कहाँ से शुरू होगा, एक्स नॉट और ये हो जाएगा एक्स वन, ठीक है। वैसे यूनियन करते जाओगे और कहाँ तक जाएगा, एन तक जाएगा, यानी कि कहाँ पे खत्म होगा ये, एक्स एन माइनस वन और एक्स एन, ठीक है। तो इन सब सब इंटरवल का जब हम यूनियन करेंगे तो वो हमें closed interval देंगे, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि आपने closed interval ले लिया जीरो कॉमा वन, ठीक है। अब जो जीरो कॉमा वन है, आप अलग-अलग तरीके से इसका क्या कर सकते हो, partition कर सकते हो। आप क्या कर सकते हो, केवल इसको दो टुकड़ों में डिवाइड कर सकते हो, ठीक है। तो मैंने इसके दो पार्ट कर दिए, दो सब इंटरवल बना दिए और इसके अंदर पॉइंट्स कितने आ गए, तीन पॉइंट्स आ गए, जीरो, वन बाई टू और वन। तो ये भी एक तरह का क्या है, इसका partition है, इसको मान लीजिए पी वन है, ठीक है। उसी तरह से मैं इसी इंटरवल को जो है तीन भागों में भी डिवाइड कर सकती हूँ, ठीक है। So I can divide one, टू थ्री, एक दो तीन पार्ट्स हो गए इसके। मान लीजिए this is one by three, two by three और ये हो गया थ्री बाई थ्री यानी कि वन हो गया, ठीक है। अब इसके अंदर पॉइंट्स कितने हैं, एक दो तीन चार, तो ये भी क्या है, इसका एक partition है। This is also partition, let we name it P two, ठीक है। दूसरा तरीका क्या है कि हम इसको जो है 0.1 के इंटरवल में डिवाइड करें, यानी कि कुछ इस तरह से, ऐसे हम इसको जो है 10 भाग में डिवाइड कर सकते हैं, 0.1, 0.2 and up to so on 0.9 और 1। तो ये भी इसका एक क्या है, partition है। एक और चीज बता दूं कि मैंने जितने भी partition लिखे हैं इनका इंटरवल इक्वल है, मतलब मैंने इनकी इक्वल लेंथ से इसको डिवाइड किया, लेकिन ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है। मैं इसी इंटरवल को कुछ इस तरह से भी डिवाइड कर सकती हूँ, जैसे कि 0 1, यहाँ पे मान लीजिए पॉइंट फाइव है, लेकिन यहाँ पे मैंने पॉइंट सेवन ले लिया और फिर डायरेक्टली पॉइंट नाइन, तो ये भी इसका एक partition है, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि वो इक्वली डिस्टेंस पे हो, ठीक है। सो दीज आर partition. चलिए नेक्स्ट डेफिनेशन की तरफ चलते हैं, which is norm of partition. Norm of partition, ठीक है। तो ऑब्वियसली हम एक partition लेंगे P, x naught x one up to so on x n, let it be a partition of close interval a b. एक जनरल closed interval का क्या फॉर्मूला होगा कि I R is equal to x R R minus one x R, ठीक है। और इसकी लेंथ हम मान लेते हैं डेल्टा आर है, ठीक है। तो जैसे कि हमारा आई है, I R which is x R minus one x R, तो इसकी लेंथ क्या होगी, इस सब इंटरवल की लेंथ क्या होगी, इस पॉइंट में से ये पॉइंट माइनस कर लेंगे, ठीक है। So x R minus x R minus one, ये आपका क्या हो गया, लेंथ ऑफ सब इंटरवल, और इसको हम किससे डिनोट करेंगे, डेल्टा आर से, ठीक है। कुछ बुक्स में इसको जो है डेल आर से भी डिनोट करते हैं, बट हम ये वाला नोशन लेंगे। तो जैसे कि हमने ए और बी को जो है इंटरवल्स में डिवाइड कर दिया है। अब पहला क्या है, एक्स नॉट से लेकर एक्स वन है, तो इसका लेंथ कितना होगा, x one minus x naught हो जाएगा। तो इतने का लेंथ क्या हो गया आपका, डेल वन हो गया, ठीक है, डेल्टा वन। यहाँ से लेकर यहाँ तक डेल टू, यहाँ पे जो आ गया ये आपका डेल आर आ गया, ठीक है, और ये हो गया क्या आपका डेल एन। तो ये आपके क्या हो गए, सब इंटरवल्स की लेंथ होगी, ठीक है। अब norm of partition का मतलब होता है कि इन सब जितने भी हमने ये डेल निकाले हैं इनमें से सबसे बड़ा, ठीक है। So the maximum of the length of the sub interval of partition is called norm और मेश। क्या कहते हैं, या तो Norm कहते हैं या तो मेश कहते हैं। इसको डिनोट किससे करते हैं, पी, और इसके आजू बाजू दो बार, यानी कि norm ऑफ पी है, इसको कहते ही है norm ऑफ पी या फिर म्यू ऑफ पी, हम ये वाला यूज करेंगे। So which is equal to maximum of del R Such that r is greater than equal to 1 and less than equal to n. Obviously del आपका शुरू कहाँ से हो रहा है, डेल 1 से शुरू हो रहा है और डेल n पे खत्म हो रहा है। इनमें से जो सबसे बड़ा होगा that is, uh, norm of that partition, ठीक है, which is equal to maximum of x r minus x r minus 1, क्योंकि डेल आर की जगह आप क्या लिख सकते हो, उसका फॉर्मूला लिख सकते हो, ठीक है। एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि हमने अभी एक एग्जाम्पल लिया था कि 0 से लेकर 1 जो ये closed interval है इसको हमने सब इंटरवल्स में डिवाइड किया था इक्वल। तो 0 से लेकर 0.1 का जो लेंथ होगा वो कितना होगा, 0.1। 0.1 से 0.2 का लेंथ कितना होगा, ये भी होगा आपका 0.1, और सबका 0.1 है, इसमें भी क्या होगा 0.1 है, तो ऑब्वियसली इन सबका मैक्सिमम भी क्या होगा 0.1 ही होगा। लेकिन ये वाला partition देखिए, इसमें 0 से लेकर 0.7 तक का जो लेंथ है इट इज 0.7, 0 पॉइंट से 0.9 का है 0.2 और 0.9 और 1 के बीच का है 0.1, तो इसमें से सबसे बड़ा कौन सा हो गया 0.7, तो 0.7 जो है इसका Norm हो गया, ठीक है। अब एक और चीज ध्यान में रखने वाली कि जब हम partition की बात कर रहे हैं तो आप देख पा रहे हो कि closed interval 0 1 के आप बहुत सारे तरीके हैं partition करने के, ठीक है। तो आप बहुत अलग-अलग तरीके में इसका क्या कर सकते हो, partition निकाल सकते हो। ये बात करते हैं अबाउट refinement of partition के। तो मान लेते हैं कि let P be a partition of close interval A B, ठीक है, और P dash be another partition of close interval A B, ठीक है, एक से ज्यादा हो सकते हैं। तो हम इस पी डैश को पी का रिफाइनमेंट कब कहेंगे, हम तब कहेंगे कि अगर ये जो पी डैश है ये पी का सुपर सेट हो जाए। जैसे कि आप जानते हैं कि जो पी और पी डैश है ये एक्चुअली वो closed interval ए बी के अंदर जो पॉइंट्स हैं उनका ही सेट है, ठीक है। तो अगर ये पी डैश है और इस पी का सुपर सेट है तो हम कहते हैं कि पी डैश जो है वो पी का रिफाइनमेंट है, ठीक है। सो बड़ा आसान है कि अगर पी जो है वो x naught x one up to so on x n है और पी डैश के पास ये सारे पॉइंट्स हैं और इसके अलावा एक एक्स्ट्रा पॉइंट है जाई आर, ठीक है, वो सारे पॉइंट्स हैं और एक एक्स्ट्रा पॉइंट है, तो हम कहते हैं कि जो पी डैश है ये इस पी का क्या है, रिफाइनमेंट है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि closed interval 1 3 ले लिया, अब इसके दो हम पॉसिबल partition ले सकते हैं, जैसे कि 1, 1.5, 2, 3 और दूसरा कौन, सिंपल 1 2 3। तो आप ये देख पा रहे हो कि इस पी वन के पास 1 भी है, 2 भी है, 3 है और पी टू और उसके अलावा एक 1.5 है, ठीक है। तो जो पी वन है it is super set of P two, this implies कि P one is refinement, refinement of P two, ठीक है। अब ध्यान देने वाली बात यह है कि मान लीजिए P one and P two are Two refinement refinement of close interval A B, ठीक है, दो ले लिया मैंने। तो ये चीज तो ऑब्वियसली आपको मालूम है कि P1 जो है वो सबसेट होगा P1 यूनियन P2 का, P2 भी सबसेट होगा P1 यूनियन P2 का। तो इसका क्या मतलब हुआ कि जो P1 यूनियन P2 है ये क्या है, एक कॉमन रिफाइनमेंट है। This is common refinement for किसके लिए, P1 एंड P2 के लिए, P1 एंड P2, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं मेन मुद्दे की, ठीक है। So it is upper sum and lower sum, ठीक है ना। तो ये चीज समझनी बहुत इंपॉर्टेंट है। आप ये कह सकते हो कि ये इस चैप्टर का बेस है। तो upper sum और lower sum समझने से पहले मैं आपको थोड़ा सा कुछ बातें बता दूं, जैसे कि हमने जो है इसका partition किया, ठीक है, इस closed interval ए बी का। तो सबसे पहले हमने क्या लिया है, अभी तक हमारी बात चल रही है closed interval ए बी की, और उसका हमने एक partition लिया है पी। पी क्या है, इसका partition है, partition x naught x one से लेकर एक्स एन तक, ठीक है। इसके बीच में हम, क्योंकि हमने थियरम्स प्रूव करनी है इसीलिए हम एक जनरल पॉइंट लेके चलते हैं, एक जनरल इंटरवल लेके चलते हैं, एक्स आर माइनस वन और एक्स आर, ठीक है। यहाँ पे कहीं पे एक्स वन होगा, इधर आपका एक्स एन माइनस वन होगा, ठीक है। तो इस तरह से मैंने इसका partition कर दिया। अब देखो, अब मैं इस पे एक फंक्शन ले रही हूँ, ठीक है। सो लेट लेट एफ बी कैसा फंक्शन है ये, रियल वैल्यूड, यानी कि इसका आंसर रियल आता है, and bounded function, bounded on close interval A B पर। मैंने एक ऐसा फंक्शन लिया जो रियल वैल्यूड है और उस इंटरवल पर बाउंडेड है। एक चीज क्लियर है कि अगर ये पूरे इंटरवल पे बाउंडेड है तो उसके सब इंटरवल पे भी क्या होगा, बाउंडेड होगा, ठीक है, इसमें कोई शक की बात नहीं है। तो अगर बाउंडेड है तो बाउंडेड का मतलब ही क्या होता है कि उसका अपर बाउंड भी एग्जिस्ट करता है और लोअर बाउंड भी एग्जिस्ट करता है, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं कि इस फंक्शन का एक तो इस closed interval ए बी पे भी अपर बाउंड और लोअर बाउंड ढूंढ सकते हैं, ठीक है, उसी तरह से इन इंटरवल्स पे भी ढूंढ सकते हैं। तो मैं कुछ डेफिनेशन आपको बता रही हूँ, डेफिनेशन नहीं नोशन है, ये सिंबल्स हैं। जैसे कि स्मॉल एम आर, ये क्या होगा हमारा ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड, जिसको हम क्या कहते हैं, infimum. Infimum greatest lower bound क्या कि लोअर बाउंड में से सबसे बड़ा वाला, ठीक है। तो एम आर क्या है, greatest lower bound of f on interval x r minus one x r, ठीक है। यानी कि जैसे कि एम वन है तो एम वन का क्या मतलब होगा, फॉर एग्जाम्पल एम वन का क्या मतलब होगा, स्मॉल एम वन का, कि इन्फिमम ऑफ एफ किसमें, यहाँ पे आपने वन रख देना है कि एक्स नॉट से लेकर एक्स वन में, ठीक है। इस इंटरवल में एफ का इन्फिमम क्या है, वो आपका स्मॉल एम वन होगा, ठीक है। उसी तरह से इसमें क्या है, इसमें क्या है, हर इंटरवल में आपके रिस्पेक्टिव एम आर होगा। उसी तरह से जो कैपिटल एम आर होगा वो आपका क्या होगा, ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड, तो लीस्ट अपर बाउंड, जिसे हम क्या कहते हैं, सुप्रीमम। सुप्रीमम किसका, उस फंक्शन का और उस जनरल इंटरवल में, ठीक है। जैसे कि इसमें हमने इन्फिमम देख लिया एफ का, उसे हमने डिनोट किया स्मॉल एम वन से, और इसी इंटरवल में उसी फंक्शन का सुप्रीमम लेती हूँ तो उसे हम डिनोट करेंगे कैपिटल एम वन से, ठीक है। और जो जनरल होगा उसे हम क्या देंगे, कैपिटल एम आर देंगे, ठीक है। और अगर मैं बिना एम सॉरी बिना आर के डिनोट करती हूँ तो ये हमारा क्या होगा, दिस इज इन्फिमम या फिर greatest lower bound of f in जो पूरा हमारा इंटरवल है, ठीक है। अगर मैं पूरे इंटरवल की बात करूं तो उसमें सिंपल क्या होगा, स्मॉल एम होगा और कैपिटल एम होगा। So this is capital M which is supremum of f in close interval A B, ठीक है। ये चीजें आपको मालूम होनी चाहिए। अब मैं बात करती हूँ lower sum की और upper sum की। तो पहले हम बात करेंगे lower sum की। Lower sum, एक चीज आपको ध्यान में रखनी होगी कि जो भी आपका फंक्शन है किसी पॉइंट पर, ये आपका हमेशा क्या होगा, greater than equal to M R और greater than equal to small m, this is less than equal to capital M R less than equal to capital M. यानी कि उस जो हमारा क्या है ये इन्फिमम है पूरे इंटरवल में वो सबसे छोटा नंबर होगा, और जो सुप्रीमम है पूरे इंटरवल में एफ के ऊपर वो सबसे बड़ा नंबर होगा, ठीक है। और ये बीच में लाई करेंगे आपके, क्लियर है। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है क्योंकि थियरम में याद आ, मतलब यूज होगा ये। हाँ, मैं बात कर रही थी lower sum की। तो lower sum क्या है, दिस इज इक्वल टू, अब lower sum है तो लोअर के अंदर जो है वो लोअर बाउंड का यूज होगा, ठीक है। So which is equal to summation r goes from one to n small m r delta r. इसका क्या मतलब है कि इस इंटरवल की बात चल रही है, मान लीजिए पहला वाला इंटरवल, तो इसमें जो है लोअर बाउंड क्या है, आई मीन इन्फिमम क्या है और उसकी लेंथ कितनी है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है। प्लस सेकेंड इंटरवल की बारी, उसमें जो है इन्फिमम क्या है, उस इंटरवल की लेंथ क्या है और कहाँ तक जाना है ये, एन तक जाना है हमने। बीच में कौन आएगा, बीच में हमारा एक small m r delta r up to so on, small m कहाँ तक जाएगा, ये एन तक जाएगा और डेल्टा एन, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका lower sum हो गया। Lower sum किसके बराबर होता है, summation of infimum into length of that sub interval. Infimum किसका, इन्फिमम उस फंक्शन का उस सब इंटरवल में, ठीक है। उसी तरह से अब आप अंदाजा लगा सकते हैं कि जो upper sum होगा वो किसके बराबर होगा, upper sum is equal to summation r goes from 1 to n. अब स्मॉल एम आर की जगह क्या आएगा, कैपिटल एम आर आएगा, यानी कि सुप्रीमम ऑफ एफ, किधर गया वो, हाँ capital M R, supremum of F on that particular interval. So capital M R into फिर से वही लेंथ ऑफ दैट इंटरवल, ठीक है, विच इज इक्वल टू कैसा होगा ये, M one delta one, capital M two delta two and up to so on capital M N delta N. तो ये हो गया आपका lower sum, ये हो गया आपका upper sum, ठीक है। हम एक और चीज कर सकते हैं, हम upper sum में से lower sum माइनस कर सकते हैं, ठीक है। सो अगर मैं आ, चलो उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि देखो जो हमने ये बात की है ये किसी पर्टिकुलर इंटरवल की, पर्टिकुलर partition के लिए की है कि हमने खुद मान के चला था कि पी partition है, इसके लिए ये सारी चीजें हैं। अगर आप पी चेंज कर देते हो, जैसे कि हमने, अ, closed interval 0 1 के अलग-अलग partition देखे हैं तो उनके लिए अलग-अलग upper sum और lower sum आएगा। जैसे आप partition चेंज करोगे तो ऑब्वियसली इंटरवल की लेंथ चेंज होगी, उनमें जो इन्फिमम सुप्रीमम है उनका वैल्यू चेंज होगा, ठीक है। तो ये जो lower sum और upper sum है ये किसी पर्टिकुलर partition पी के लिए हमने डिफाइन की है, ठीक है। तो इसको हम किस तरह से डिनोट करते हैं, अगर for particular, for particular partition की बात कर रहे हैं हम, ठीक है ना, यानी कि किसी partition के लिए बात करें तो इनको डिनोट कैसे करेंगे, lower sum को करूंगी मैं lower sum उस फंक्शन के लिए और जो भी partition है उस पी के लिए, वो है ये, ये चीज, ठीक है। और upper sum को कैसे, यू वो फंक्शन और वो partition, ये होगा आपका upper sum. अभी जो lower sum है और upper sum है इनके लिए अलग-अलग नाम भी है, इनको हम ये भी कहते हैं कि लोअर riemann sum, क्या कहते हैं, लोअर riemann sum, या फिर ये भी कहते हैं lower Darboux sum, lower डारबॉक्स सम, ठीक है। तो सिंपली क्योंकि हम अभी riemann integration पढ़ रहे हैं तो मैं सिंपली क्या यूज करूंगी, lower sum और upper sum कहूंगी। ये riemann इस तरह से नाम इसीलिए दिया गया है क्योंकि lower sum और upper sum जो है लिबिक इंटरवल के अंदर, लिबिक integration के अंदर भी यूज होता है। तो वहां पे क्या होगा, lower Lebesgue sum, upper Lebesgue sum, ठीक है। तो उस कंफ्यूजन को हटाने के लिए यहाँ पे नाम दिया गया है, लेकिन क्योंकि हम सिर्फ, सिर्फ क्या पढ़ रहे हैं फिलहाल, riemann integration पढ़ रहे हैं, इसलिए मैं lower sum और upper sum की बात करूंगी, ठीक है। हाँ, अब मैं बात कर रही थी वो जो दूसरा डेफिनेशन है उसे कहते हैं ऑसिलेटरी सम। ऑसिलेटरी सम ये किसके बराबर होता है, ये actually upper sum minus lower sum होता है, यानी कि U F P, U F P minus L F P. Obviously इसको हम डिनोट करते हैं ओमेगा एफ पी से। तो ये किसके बराबर आएगा, इसमें से ये माइनस कर देना है हमने, ठीक है। तो डेल्टा आर दोनों में क्या है, कॉमन है। So this is equal to summation r goes from 1 to n और capital M R minus small M R और डेल्टा आर, ठीक है। अब आप देख पा रहे हो कि जो आ, क्या कहते हैं कि जो कैपिटल एम आर और स्मॉल एम आर में क्या रिलेशन है, कि जो कैपिटल एम आर है वो हमेशा स्मॉल एम आर से बड़ा होगा, है ना। तो ये चीज़ हमेशा कैसे रहेगी, नॉन नेगेटिव रहेगी, और जो आपका डेल्टा आर होता है वो भी नॉन नेगेटिव होता है, इसीलिए क्या रहेगा ये, दिस इज ऑलवेज पॉजिटिव। तो ये था आपका introductory lecture on Riemann integration, ठीक है। नेक्स्ट टाइम हम क्या करेंगे, upper sum और lower sum के ऊपर जो भी थ्योरम्स हैं वो कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे।